गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम करेंगे हमारे Marigold में पेज नंबर है वन वन फोर। मैंने आपको अकबर और बीरबल वाली जो स्टोरी है, उसका एक वीडियो भेजा था, वो आपने देखा है ना वीडियो? तो उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आंसर और फिलिंग द ब्लैंक्स हैं। यहाँ पे first Akbar drew a blank on the floor. Floor पे अकबर ने वहाँ पे क्या ड्रॉ किया? तो वहाँ पे लाइन ड्रॉ की तो यहाँ पे आएगा A. Akbar order to make the line. Akbar ने क्या ऑर्डर किया? तो अकबर ने ऑर्डर किया कि जो लाइन है उसको शॉर्टर्स बनाना है। क्या बनाना है? शॉर्टर बनाना है। All the minister were all the minister were वो क्या थे? वो हो गए थे पजल्ड। डी सेकंड में भी आएगा और यहाँ पे इसमें डी आएगा। पजल्ड मतलब वो हैरानी में पड़ गए थे कि वो मतलब कंफ्यूज हो गए कि अब हम कैसे करेंगे। फिर Birbal drew a blank line under the first one. वहाँ पे ये बीरबल ने क्या किया तो वहाँ पे एक लॉन्गर लाइन बना दी। तो यहाँ पे एक लॉन्गर लाइन बना दी तो वो लाइन खुद ब खुद छोटी हो गई ना। फिर यहाँ पे आ रहे हैं question answer. What did Akbar drew on the floor? Akbar ने फ्लोर पर क्या ड्रॉ किया? तो यहाँ पे मैं आंसर लिख रही हूँ। Akbar drew a line on the floor, ये आएगा आंसर। देखिए क्या है, अकबर, यहाँ पे अकबर का स्पेलिंग आप अच्छे से लिखेंगे। Akbar drew a line on the floor, यहाँ पे ड्रॉ का ड्रू हो जाएगा कि वहाँ पे एक फ्लोर पे एक लाइन ड्रॉ की। फिर है next, what did he order, मतलब वो उन्होंने क्या ऑर्डर किया? तो यहाँ पे आएगा he order he ordered to make the line shorter. क्या किया? E R. He order to make the line shorter, मतलब लाइन को छोटी बनानी है, ऐसा ऑर्डर किया। फिर है what did Birbal drew, Birbal ने वहाँ पे क्या किया? तो बीरबल में यहाँ पे देखिए ये जो हमारा है ये फोर नंबर की ये फिलिंग द ब्लैंक्स है ना, वो पूरा वहाँ पे आंसर आएगा। यहाँ पे आएगा, देखिए थर्ड में लिख रही हूँ, बीरबल ड्रू अ, वहाँ पे क्या बनाया था? लॉन्गर लाइन, तो longer longer line under the first one, ये आएगा पूरा कि Birbal drew a longer line under the first one. जो अकबर ने वहाँ पे लाइन ड्रॉ की थी उसके नीचे बीरबल ने एक लंबी लाइन ड्रॉ की। तो ये जो पूरा है ना, ये आंसर आएगा ये थर्ड वाले में, Birbal drew a longer line under the first one. फिर यहाँ पे देखिए हम कुछ यहाँ पे एक देखिए यहाँ पे आपको एक बच्चा दिख रहा है तो ये है टॉल, लेकिन उससे भी बड़ा है तो वो है टॉलर, और सबसे बड़ा है वो है टॉलेस्ट, मतलब ऊंचा, उससे ऊंचा और सबसे ऊंचा। फिर ऐसे नेक्स्ट जा रहे हैं हम पेज पे, तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पेज पे है स्मॉल, स्मॉलर, स्मॉलेस्ट। ये रैबिट स्मॉल होता है, लेकिन ये जो स्क्वेरल है वो तो उससे भी छोटी होती है, और ये चूहा तो सबसे छोटा है। मतलब इन तीनों में चूहा सबसे छोटा है, ये बीच का है और ये छोटा है। ऐसे ही long, longer, longest, short, shorter, shortest, strong, stronger और स्ट्रॉन्गेस्ट। फिर नेक्स्ट पेज पे हम जा रहे हैं, देखिए यहाँ पे भी है वीक, वीकर और वीकेस्ट। मतलब वीक मतलब ये बॉडी से वीक है, लेकिन ये तो इससे भी वीक है और ये सबसे वीक है। फिर ब्राइट, ब्राइटर और ब्राइटेस्ट। फिर यंग, यंगर और यंगेस्ट। मतलब यंग मतलब छोटा होना, जो बड़ा होता है, दो भाई बहन हो उसमें बड़ा और जो छोटा होता है उसे यंग कहते हैं। तो ये तो इससे छोटी है और ये सबसे छोटी है। फिर ओल्ड, ओल्डर और ओल्डेस्ट, मतलब एज में ओल्ड होना और एज में बड़ा होना, ये इससे भी बड़े हैं और ये तो सबसे बड़े दादाजी हैं ऐसे। फिर देखिए यहाँ पे हार्ड, हार्डर और हार्डेस्ट, मतलब यहाँ पे देखिए ये हार्ड होता है, ये हमसे टूटता नहीं है। फिर ये भी थोड़ा हार्ड होता है और ये तो एकदम ही हार्ड होता है, सबसे हार्ड। फिर है new, newer, newest, clean, cleaner, cleanest, warm, warmer, warmest, cold, colder, coldest. तो यहाँ पे देखिए अभी जो मैंने हमने सीखा है उसके रिलेटेड इसमें आपको लिखना है। जैसे क्लीन तो क्लीनर, क्लीनेस्ट। फिर ब्राइट तो यहाँ पे आएगा brighter, B R I G H T E R, brighter. और ये जो लास्ट है उसमें आएगा ब्राइटेस्ट, तो B R I T S T यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे आप छोटी सी हैंड राइटिंग ब्राइटेस्ट का मैं यहाँ पे लिख रही हूँ। B R I G H T E S T brightest. फिर यहाँ पे देखिए स्ट्रॉन्गेस्ट दिया गया है तो फिर हमें स्ट्रॉन्गेस्ट तो यहाँ पे क्या आएगा? स्ट्रॉन्गर। और आपको नहीं है तो आपके आगे के पेज पे लिखे हैं उस पे भी। और यहाँ सबसे फ़र्स्ट में आएगा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग, क्या आएगा? स्ट्रॉन्ग। तो ये पूरा आपको ऐसे फिनिश करना है। फिर देखिए नेक्स्ट पेज पे तो आपको क्या करना है? गुड हैंड राइटिंग में यहाँ पे नीचे लिखना है a cat on the mat, a cat on the mat, यहाँ पे गुड हैंड राइटिंग में लिखेंगे। फिर a man ran up the hill. फिर नेक्स्ट पेज है देखिए यहाँ पे the grass is green, the fox jump over the dog. ये यहाँ पे आप ये जो दो पेज हैं वो गुड हैंड राइटिंग में कर्सी राइटिंग में लिखेंगे। फिर यहाँ पे circle the odd one out, यहाँ पे आपको सर्कल करना है। देखिए सैड, हैप्पी, फैट, काउ और स्ट्रॉन्ग। ये सैड, हैप्पी, ये सारी क्या है? फीलिंग्स हैं। सैड है, हैप्पी होना, फैट मोटा होना, स्ट्रॉन्ग होना, लेकिन काउ है वो क्या है? वो एनिमल है, इसलिए उस पर वो अलग है, तो ऑड वन आउट हुआ। फिर पैरट, पीकॉक, कैट, स्पैरो और क्रो, तो देखिए और सब क्या है? बर्ड्स हैं, लेकिन ये है एनिमल है। फिर फैट, बॉय, हैंड, स्कूल और पेंसिल, तो इसमें क्या आएगा? तो इसमें आएगा फैट, बॉय, हैंड, स्कूल और पेंसिल, तो इसमें आएगा हैंड। फिर यहाँ पे देखिए एलिफेंट, कैमल, डॉग, हॉर्स और यहाँ पे है डक, तो डक क्या हुआ? बर्ड हुआ। फिर पेन, शिप, पेंसिल, हैट और चेयर, तो ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये शिप क्या है? एनिमल है। तो ये ऐसे हमारा ऑड वन आउट हुआ। फिर नीचे देखिए क्या करना है हमें, colour the shape the comes next. यहाँ पे कौन सा जो ये शेप है वो नेक्स्ट आएगा, तो यहाँ पे देखिए ये star square star square star square star square, तो अब आएगा स्टार। तो यहाँ पे ये स्टार आएगा, लेकिन स्टार में आपको क्या करना है? तो स्टार में आपको ब्लू कलर करना है। देखिए ये स्टार है तो यहाँ पे आपको ब्लू कलर करना है। फिर यहाँ पे देखिए triangle circle triangle circle triangle circle triangle circle, और अब क्या आएगा? तो अब आएगा ट्रायंगल। तो यहाँ पे हम करेंगे ये ट्राई, यहाँ पे ट्रायंगल में आपको ऑरेंज कलर करना है। ऐसे ही जो नेक्स्ट आ रहा है उसमें वो जो कलर आ रहा है वो यहाँ पे देखिए ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये ऊपर अब आएगा नीचे तो नीचे में कौन सा है? ग्रीन कलर है। तो सेम ऐसे ही ये पूरा आप फिनिश करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है draw and missing shape in the pattern. यहाँ पे आपको क्या करना है, इसमें जो मिसिंग शेप है उसको ड्रॉ करना है। इसमें देखिए ये ट्रायंगल है, उसके बाद सर्कल ड्रॉ करेंगे और ये फिर ट्रायंगल, सर्कल और यहाँ पे आपको ट्रायंगल, और ऐसे ही यहाँ पे स्क्वायर है और रेक्टेंगल है। तो जहाँ जहाँ जो शेप आ रहे हैं वो आप यहाँ पे देखिए, जहाँ पे जो शेप आ रहे हैं वो आपको ड्रॉ करने हैं। तो आज का आपका इतना होमवर्क है। फिर एक जो स्टोरी है वो मैं आपको एक दिन भेज दूंगी और यहाँ पे हमारा ये चैप्टर फिनिश हो रहा है। Thank you.